Hello बच्चों, good evening, welcome to C B S E class seventh and Doubtnut. तो बेटा जी कैसे हैं आप सभी और कैसी चल रही है आप बच्चों की पढ़ाई? जल्दी से मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ और जल्दी से अपनी क्लास को ज्वाइन करिए। Good evening, good evening, good evening Shalu, good evening, good evening Sanjhi, good evening. बहुत बढ़िया। जल्दी से पहले तो शेयर कर दो बाकी सब बच्चों के साथ, क्योंकि आज हम बहुत ही अच्छी अच्छी बातें करेंगे। अब मेरा पेंसिल बॉक्स ही नहीं है बैग में, ऐसे ही रहता है, ऐसा नहीं चलेगा। मुझे पता है कि बहुत सारे बच्चे जो है ना अपना जो बैग है बड़ा अस्त व्यस्त रखते हैं, तो इसीलिए मेरा मन किया कि आज एक ऐसा सेशन लेकर जाएं और बच्चों को भाई बताएं कि चीज़ों को ऑर्गेनाइज करना कितना ज़रूरी है, है ना। क्योंकि टीचर का काम देखो पढ़ाना तो है ही, लेकिन टाइम टू टाइम गाइड करना भी है। आपने देखा होगा कि जब आप बच्चों की स्कूल में पी टी एम होती है तो आपकी जो मदर है वो टीचर से कैसे कैसे शिकायत करती है कि देखो हमारा बच्चा खाना नहीं खाता है ना, या हमारा बच्चा देखो हमारा कहना नहीं मानता। तब टीचर आपको समझाती है और टीचर के समझाने से कहीं ना कहीं आप समझ भी जाते हो और थोड़े दिन बड़े प्यार से आराम से सारे काम करते हो। वो अलग बात है कि जब टीचर की बातों का असर कम होना शुरू होता है तो फिर आप अपने ट्रैक पर आ जाते हो। तो भाई टीचर का काम क्या है, आपको टाइम टू टाइम गाइड करना भी है, है ना। Good evening Agraj, good evening, good evening Sanjhi. जल्दी से पहले क्या करो, you are late, थोड़ा टेक्निकल प्रॉब्लम थी इसलिए लेट हो गए, ठीक है, टेक्निकल इशू की वजह से, वो हमारे हाथ में नहीं होता ना कब टेक्निकली क्या हो जाए। तो अभी आपके सामने हूँ और अभी एक दो दिन आपकी क्लासेस नहीं हो पाई यहाँ पर, तो हो सकता है कि मेरी आवाज़ से आपको पता नहीं पता लग रहा है या नहीं लग रहा है, तो मेरी तबीयत जो थी थोड़ी ख़राब थी, but now I am fine. तो अब आपकी जो क्लासेस है रेगुलर रहेंगी पहले की तरह। ओके, मैथ्स की कॉपी फिल कर दी है सांझी ने, वेरी गुड, क्लैपिंग हो जाए भैया एक बार। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। जितने ज़्यादा अपनी नोटबुक्स आप फिल करोगे ना उतने ही ज़्यादा मार्क्स आएंगे, ठीक है। अब आपकी जो क्लासेस रहेंगी वो आपकी C B S E class seventh और your class पर रहेंगी। तो एक बार फटाफट से पहले शेयर कर दो सबके साथ, क्योंकि मुझे अब मैक्सिमम बच्चे चाहिए क्लास में, क्योंकि मैंने पूरा आपका प्लान बना लिया है कि अब हम कैसे कैसे पढ़ाई करेंगे और आपको एग्जाम में कैसे टॉप कराना है, ठीक है। और कल की जो हमारी क्लास है उसमें मैं बता दूं, हम करेंगे कंपेयरिंग क्वांटिटीज के मैराथन करेंगे एक तरह से, जिसमें सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और टॉपिक कवर किए जाएंगे, ठीक है। कंपेयरिंग क्वांटिटीज आपका जो है मोस्ट डिमांडिंग चैप्टर है ना, और डिफिकल्ट भी लगता है ना, तो उसके सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम मैराथन अपनी क्लास करेंगे और उसमें कंप्लीट करेंगे, ठीक है। Good evening Manjiri, good evening.
Ankita good evening, Janvi good evening. Share कर दो, फटाफट से शेयर कर दो भाई। मैम की जो आवाज़ आपको थोड़ी कम लग रही है उसमें जोश और आएगा जब आप ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के साथ शेयर करोगे और अपनी क्लास को क्या करोगे, लाइक करोगे और मैक्सिमम बच्चों के साथ शेयर करोगे। Good evening Saumya. ठीक है, तो जैसे अभी एक बच्चे ने यहाँ पर जो है अपनी नोटबुक फिल कर दी है प्रैक्टिस कर करके, ऐसे ही बाकी सब बच्चों को भी अपनी नोटबुक्स क्या कर देनी है, फिल कर देनी है। ओके, आपको ओलंपियाड लेना है, चलो अभी तो दिसंबर गया है, जनवरी में भी है आपकी डेट, आपको मैं बता दूंगी। ठीक है, चलो तो सबसे पहली चीज, जैसा कि अभी मुझे बताया कि भाई हम तो मैम ऑर्गेनाइज करते ही नहीं है, हमारा तो बैग में ऐसा ही पड़ा रहता है। ठीक है, तो ऐसा नहीं करना है। सबसे पहली चीज तो बच्चों हमें क्या करना है, अपनी चीज़ों को ऑर्गेनाइज करना हमें आना चाहिए। आपको <coughs> खुद सोचो, अगर आपकी कबर्ड कोई ऐसी है जिसमें क्या नाम है कपड़े सिर्फ उठाकर भर दिए गए हैं और आपको कोई कहे कि आप ये पर्टिकुलर जो कपड़ा है उसको निकाल कर ले आओ, तो क्या आपको मिलेगी वो चीज़? नहीं मिलेगी ना। या फिर आपने अपनी सारी बुक्स जो है अपने बुक शेल्फ में भर दी है या किसी ड्रॉर में भर दी है, किसी बॉक्स में भर दी है और आपको कह दिया जाए कि बुक निकाल कर लाओ, तो उसको निकाल कर लाना कितना मुश्किल है, है या नहीं है? ठीक है, तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप क्या करें, उन चीज़ों को अच्छे से ऑर्गेनाइज करें। हाँ, क्या करें, चीज़ों को अच्छे से ऑर्गेनाइज करें। तो ऑर्गेनाइज करना बेहद ज़रूरी है। ऐसा नहीं है कि आप महंगे महंगे पेंसिल बॉक्सेस ले। यहाँ पर ये क्लास करने का मतलब ये नहीं है कि आप बच्चों को मैं ये कहूँ कि बच्चों जो बड़े महंगे महंगे से पेंसिल बॉक्सेस आते हैं ना वो आपको लाने हैं, बिल्कुल नहीं। बिल्कुल ऐसे पेंसिल बॉक्स लाओ जो आपके लिए ज़्यादा यूजफुल है। साथ ही साथ तो मैं ये कहूँगी कि ऐसे पेंसिल बॉक्स लाओ जिसमें दो कंपार्टमेंट बने हो, मतलब दो पोर्शन हो उसमें, दो पॉकेट हो, ये कह सकते हैं हम। ठीक है, जिसमें क्या हो, दो पॉकेट्स हो। तो किस किस के पास दो पॉकेट वाले हैं या किस किस के पास वन पॉकेट वाला पेंसिल बॉक्स है, बताना जरा। चलो जल्दी बताओ, जल्दी से बताओ भाई, किस किस के पास ऐसा पेंसिल बॉक्स है जिसमें दो पॉकेट है, किसके पास ऐसा है जिसमें एक ही है, जल्दी से बताओ। विंटर वेकेशन के लिए स्पेशल प्लान है, विंटर वेकेशन के लिए स्पेशल प्लान है आप बच्चों के लिए, उसमें बिल्कुल ताबड़तोड़ रिवीजन करने वाले हैं और फन क्लास नॉलेजेबल वाली करने वाले हैं। एक पॉकेट वाला पाउच है, मेरे पास है, मेरे पास है, एक वाले पाउच है, बिल्कुल सही, एक वाले पाउच हैं उनके लिए बहुत बढ़िया। लेकिन कोशिश ये करो या अगली क्लास में जब भी लो तो दो पॉकेट वाला लेना है। उसका रीज़न ये है कि अब आप जब बड़ी क्लास में हो जाओगे तो आपको जो ज्योमेट्रिकल इंस्ट्रूमेंट है वो भी आपको साथ ही ले जाने होते हैं, है ना। जैसे आपको अपना कंपास है, जो आपको अपना रूलर है और जो आपको अपना प्रोटेक्टर है, वो सब भी साथ ही ले जाने होंगे। तो अगर आप अलग से ज्योमेट्री बॉक्स नहीं कैरी कर सक करना चाहते हो तो दूसरी जो पॉकेट है उसमें कंपास वगैरह रख सकते हो, ताकि जब आप हाथ डाल के पेंसिल या इरेजर निकाले तो कंपास जो है आपके हाथ में ना लगे, ठीक है। तो इसीलिए दो पॉकेट वाला क्या लेना है आपको, अपना ज्योमेट्री बॉक्स लेना है। कोशिश ये करो जो वो सिंथेटिक से होते हैं ना, रेक्सिन वगैरह के, वो वाले लो, क्योंकि उनको क्लीन करना भी आसान होता है, उनको आप गीले कपड़े से साफ भी कर सकते हो। जो दूसरे डब्बे वाले पेंसिल बॉक्स होते हैं ना, वो ज़्यादा स्पेस लेते हैं एक तो बैग में, और ऊपर से हम उनमें कम चीज़ें रख सकते हैं, उनमें बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं आ सकती हैं, उनमें कम ही चीज़ें आ सकती हैं, ठीक है, ओके। हाँ, अभी के लिए वन है तो बहुत बढ़िया, लेकिन अगली बार से कोशिश करना कि कितने हो आपके पास, दो पॉकेट वाले हो, क्योंकि हमें क्या क्या चीज़ें रखनी होती है अपने उसमें। क्या क्या रखते हो आप, क्या क्या रखते हो आप? सबको चाहिए ज्योमेट्री बॉक्स तो कम से कम दो लेड पेंसिल्स है ना। पेंसिल्स आप पेन से लिखते हो मुझे पता है, लेकिन कम से कम एक पेंसिल, एक नहीं तो दो पेंसिल तो होनी चाहिए, है ना, होनी चाहिए ना। Good evening Anita. इसके अलावा रेड पेन, रेड पेन <laughs> बहुत सारे बच्चे रखते हैं टीचर्स के लिए या फिर किसी चीज़ को हाईलाइट करने के लिए, है ना। कई बार ऐसा होता है कि टीचर पेन मांगती है तो फटाफट से निकाल के देखते हैं, मैम ये रहा रेड पेन मेरे पास, है ना, रेड पेन <laughs> या फिर ब्लू पेन। ब्लू पेन से तो आपको काम करना ही होता है। ब्लैक पेन, शार्पनर, और क्या होता है, प्रोटेक्टर होते हैं, scissor, eraser, glue stick, highlighter, ruler भी होता है। ये तो होती है बेसिक चीजें जो हमें स्कूल के लिए रखनी ही रखनी होती है, है ना। ऐसा कई बार आपको ऐसा नहीं लगता कि आप में से कुछ ऐसे बच्चे हैं जो कि, हाँ यही बात मैं कहने वाली थी, दीपांशी ने बिल्कुल मेरे मुंह की बात कह ली, मैम फ्रेंड्स मांगते हैं। बिल्कुल, कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जो बिल्कुल अच्छे से ऑर्गेनाइज करके अपनी सारी चीजें लाते हैं, और कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जो कुछ नहीं लाते हैं और उनको क्या लगता है कि ये जो बच्चा है तो सारी चीजें लाता ही है, इससे मांग लूंगा, है ना। तो ये मांगने वाली हैबिट जो है ना हमें हटानी है। मांगने वाली हैबिट बिल्कुल हटा दो और अपने जो पेंसिल बॉक्स है खुद अरेंज करके लेकर जाओ, उसमें सारी चीजें रखकर, ठीक है, तो क्या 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 चाहिए? पेन चाहिए, पेंसिल चाहिए, इरेजर चाहिए, शार्पनर चाहिए, आपको हाइलाइटर चाहिए, ग्लू स्टिक की ज़रूरत पड़ती है तो वो भी चाहिए, सीजर चाहिए, है ना, ये सारी चीज़ें चाहिए ना। तो ये सारी चीज़ें ऑर्गेनाइज करनी होती हैं बहुत अच्छी तरह, ताकि जब हम ढूंढे तो मिल भी जाए। ऐसा ना हो कि हम लेकर तो गए और जब ज़रूरत पड़े तो पता चले कि मिल ही नहीं रही है। होता है ना ऐसा? किस किस के साथ होता बताओ? <laughs> इतनी चीज़ें नहीं रखते हैं मैम, बस पेन पेंसिल रखते हैं। बिल्कुल, ये सारी चीज़ें बेटा जी ज़रूरत होती है। आपको पता है कि कई बार जब आपकी कोई मैथ की एक्टिविटी होती है या आर्ट की एक्टिविटी होती है तब आपको ज़रूरत पड़ती है सीजर की, तब आप मांगते फिरते हो। अच्छा, ये जो सीजर है यहाँ पर, ये प्लास्टिक के सीजर्स भी आती हैं, ज़रूरी नहीं है कि आपको वो बिल्कुल खतरनाक वाली बड़ी सीजर रखनी, छोटी छोटी प्लास्टिक की पेपर कट करने के लिए आती हैं, उन्हीं सीजर का यूज़ करना होगा। ठीक है, हाँ, थोड़ी बहुत है आपके अंदर ये आदत, अगर सीजर लेकर गए तो बिना काम के ही पेजेस कट करती हूँ। अच्छा, ऐसा क्यों भाई मंजीरी, बिना काम के पेजेस कट करते रहते हो? ऐसा नहीं करना है बिल्कुल, पेजेस कट करने के लिए नहीं करनी है। <laughs> ठीक है, तो इसीलिए पेंसिल बॉक्स को ऑर्गेनाइज करना बेहद ज़रूरी है। आज से, मैं कहूँगी आज से क्या, अभी से इस क्लास के बाद अपनी सारी चीज़ें इकट्ठा करना। लेड पेंसिल का ऑप्शन आप दो की जगह एक पेंसिल ले सकते हो, रेड पेन को हटा भी सकते हो। वैसे बहुत सारे बच्चे रखते हैं भाई टीचर्स के लिए, बच्चों को तो अलाउ नहीं होता, मुझे पता है। ब्लू पेन आप दो रख सकते हो, एक ब्लैक पेन ज़रूर रखिए, sharpener, protector, scissor, eraser, glue stick भी ज़रूर रखनी होती है। ठीक है, हाईलाइटर ऑप्शनल है, रख भी सकते हो, नहीं भी रख सकते। वैसे जब टीचर पढ़ा रहा होता है और आपको कहता है कि ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो बुक में आपको वो मार्क कर लेना चाहिए, या तो पेंसिल से मार्क कर लो या फिर हाईलाइटर से मार्क कर लो। उसमें भी पता क्या होता है हाईलाइटर में, जैसे टीचर कहेगी ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वाले को पिंक कलर से कर लो। टीचर कहे कि हाँ ये ठीक है, थोड़ा ज़रूरी है, इस पर ध्यान देना, तो उसको येलो कर लो। तो ऐसे अलग अलग रंग से ना हाईलाइट करना चीज़ों को बहुत ज़रूरी है। ठीक है, तब आप दोबारा चैप्टर पढ़ो तो आपको ध्यान रहे कि मैम ने कहा था कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, और जहाँ जहाँ आपको पिंक निशान दिखाई दे उस उस चीज़ को आप बार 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 एग्जाम में पढ़ें। तो हाईलाइटर बहुत हेल्प करता है ऑल ऑफ सडन नोट्स बनाने की या फटाफट से रिवीजन करने की। ठीक है, तो अगर टीचर के साथ साथ आप हाईलाइटर से हाईलाइट करते जाते हो तो आपका काम बहुत आसान हो जाता है, फिर आपको दोबारा से पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ती है उसको अंडरलाइन करने के लिए। ठीक है, गुड इवनिंग हरनीत।
ओके, दो पेन लेकर जाती हूँ, नहीं ये आदत छोड़ दो पूर, और रूलर जरूरी है। मैथ्स के बच्चों रूलर आपके लिए, प्रोटेक्टर, और अभी तो मैंने यहाँ पर कंपास नहीं लिखी है क्योंकि बहुत कम टाइम उसकी ज़रूरत पड़ती है अभी इस क्लास में, तो कंपास भी ज़रूरी है। तो मैथ्स के बच्चों के लिए तो पेंसिल बहुत ज़रूरी है, रूलर बहुत ज़रूरी है, प्रोटेक्टर ज़रूरी है, कंपास ज़रूरी है, ठीक है। ओके, सेवेंटी के के लिए congratulation, thank you so much. उसके बाद ज्योमेट्री बॉक्स में इनको अच्छे से ऑर्गेनाइज करना भी ज़रूरी है, ऐसे नहीं उठाए और भर लिए, ठीक है। ऐसा नहीं करना कि उनको उठाया पटका और बैग में डाल लिया, और जब मैम कहे कि बेटा जी देना ज़रा एक बार रूलर अपना, तो बैग में बिल्कुल खोद गए अंदर तक और हमें चीज़ें मिल ही नहीं रही है, जो कि बहुत सारे बच्चे करते हैं। और फिर मैम लाया तो था, मैम लाई तो थी, मिल नहीं रहा, कभी किसी बुक में चला गया वो, कभी किसी नोटबुक के अंदर चली गई वो चीज़ और <laughs> मिल ही नहीं रही, और फिर पड़ोस में दियो भाई दियो भाई, बहन है ना मेरी, दे दे एक बार, और फिर हम ऐसे अपना काम चला रहे हैं। तो ये एक्चुअली क्या है ना, ये एक हैबिट बनाना है कि हमें एक हैबिट बने कि हमारे पास जो है सारी चीज़ें मौजूद हो। आपको पता है कुछ ऐसे लोग होते हैं जो बड़े बड़े एग्जाम देने भी जाते हैं ना, पेन ले जाना ही भूल जाते हैं। पता चल रहा है कि पेपर उनको करना था ब्लैक पेन से और वो लेकर आए हुए हैं ब्लू पेन। क्यों? एक तो उनको आदत नहीं है कोई भी चीज़ ले जाने की, और दूसरा इंस्ट्रक्शन को ध्यान से पढ़ने की। फिर एग्जाम में बैठकर मांग रहे होते हैं कि किसी के पास अगर एक्स्ट्रा पेन है तो दे दो, और पता चले अगर किसी के पास मान लो एक्स्ट्रा ना हो तो कहाँ से वो करें पेपर। तो वो आदत उनको बचपन से ही नहीं पड़ी कि हमें चीज़ें जो है ऑर्गेनाइज करके ले जानी है, ठीक है। तो ये ऑर्गेनाइज करना चीज़ों को बिल्कुल ज़रूरी है स्कूल लेवल पर ही, ताकि आगे आप जब और बड़ी क्लासेस में जाएं तो ऐसे मांगते ना रहे चीज़ों को, ठीक है। ओके, मेरी थर्ड बेटी, वेरी गुड। तो भाई सबसे पहला देखो कितना सुंदर लग रहा है ऑर्गेनाइज किया हुआ। तो सुंदर सा अपना जो भी है, जो भी किट है आपकी, जो भी पेंसिल बॉक्स है, उसको पहले साफ करो अच्छे से। उसके अंदर जो पेन है, अगर दो कंपार्टमेंट में है तो एक में तो भाई ज्योमेट्रिकल इंस्ट्रूमेंट रखो, अपनी कंपास रखो, रूलर रखो, प्रोटेक्टर रखो। अगर किसी में अलाउ है आपके स्टेपलर ले जाना तो स्टेपलर रखो, ग्लू स्टिक रखो। और दूसरा जो कंपार्टमेंट में उसमें पेंसिल रखो, अपने इरेजर रखो, पेन रखो, ठीक है। और टाइम टू टाइम उसको क्लीन भी करते रहो। कुछ बच्चे पेंसिल शार्प कर करके भी किट में डालते रहते हैं और महीनों महीनों उसको साफ भी नहीं करते रहते और वो ब्लैक गंदी संदी रहती है। ऐसा नहीं होना चाहिए बच्चों की चीज़ें, ठीक है, खासकर स्टूडेंट्स की। तो पढ़ाई से रिलेटेड आपकी बुक भी साफ सुथरी होनी चाहिए और आपके जो pencil case है वो भी साफ सुथरा होना चाहिए, है ना। एंड I hope कि जाते तो आप होंगे प्रॉपर बढ़िया से यूनिफॉर्म पहनकर, साफ सुथरी धुली हुई, है ना।
All in one. हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल, आप सब बेटियां ही तो है मेरी। हाँ चलो, तो अच्छे से ऑर्गेनाइज करो और ऐसे ब्यूटीफुल दिखनी चाहिए आपकी चीजें, ठीक है। कुछ बच्चे कह रहे हैं मैम क्या क्या है आप, अब मुझे आप बताओ अपने पेंसिल बॉक्स में आपके क्या क्या, पाउच में pen, pencil, eraser, scale, highlighter, sharpener सब है। बहुत बढ़िया, okay very good very good, बहुत बढ़िया। अंकिता सब लेकर जाती है। और बच्चा क्या क्या लेकर जाते हो आप वो मुझे बताओ। खाली जो पेन लेकर जाते हो वो अपनी आदत छोड़ दो खाली पेन ले जाने की, ठीक है। तो इस क्लास के बाद अभी तुरंत जाना है और क्या करना है, सबसे पहले अपने ज्योमेट्री बॉक्स को अरेंज करना है और ये मानकर चलना है कि आज के बाद मैं किसी से पेन पेंसिल कुछ भी नहीं मांगूंगी, ठीक है। पक्का पक्का सब? अगर कल मैं पूछूं कि आपने अरेंज कर लिया तो सब बच्चों का जवाब क्या रहेगा, क्या रहेगा बताओ, कि हमने अरेंज करा या नहीं करा, है ना। क्योंकि चीजें ऐसी अस्त व्यस्त सी अच्छी नहीं लगती ना। और ये वाली चीज मैं बहुत सारे बच्चों की देख चुकी थी एटलीस्ट, तो मुझे लगा कि नहीं, बच्चों को बताना चाहिए कि चीजों को ऑर्गेनाइज करना कितना जरूरी है, इसकी हैबिट डालना कितना जरूरी है, ठीक है। हाईलाइटर ऑल्सो, हाँ हाईलाइटर ऑल्सो। कुछ बच्चे यहाँ पे व्हाइटनर भी लिख रहे हैं। इसके अलावा कोई और ऐसी चीज बताओ जो मैं भूल गई होगी। और मैम एक करेक्शन पेन, चलो करेक्शन पेन भी लिख देती हूँ। वैसे बहुत सारे स्कूल में ना करेक्शन पेन अलाउड नहीं होता है, है ना। करेक्शन पेन जो है बहुत सारे स्कूल्स में अलाउड नहीं होता है। और वैसे भी ना इससे ऐसे कुछ जो है हमारी वो निकलती हैं जिससे हमारी जो ओजोन लेयर उसको भी नुकसान पहुंचता है, तो कहीं ना कहीं ये थोड़ा बैन से भी हो गई है चीज़ें, तो अलाउ नहीं होती हैं स्कूल में। तो इसलिए मैं कहूँगी नहीं कि करेक्शन पेन आप लेकर जाओ, तो इसका यूज़ तो कम ही किया करो, ठीक है, क्योंकि ये बच्चों में कई बार ब्रीदिंग इशू भी ले आता है, सांस लेने की दिक्कतें, अस्थमेटिक प्रॉब्लम क्रिएट करता है, तो वाइटनर का यूज मत किया करो, ठीक है। स्टिकी नोट्स, ये अच्छा है, स्टिकी नोट्स रख सकते हो, बहुत बढ़िया, स्टिकी नोट्स रख सकते हो। और स्टिकी नोट्स अच्छी चीज़ है, स्टिकी नोट्स का बहुत यूज कर सकते हो, जो भी चैप्टर इंपॉर्टेंट है उसके ऊपर लगाकर उस चैप्टर के जो भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो स्टिकी नोट्स पर आप लिख सकते हो, ठीक है। हाँ, वाइटनर का यूज नहीं करना चाहिए बिल्कुल, ये बहुत बुरा होता है और बहुत तरह की प्रॉब्लम भी क्रिएट करता है, बीमारियां भी क्रिएट करता है इवन। और कोई चीज़ बताओ जो मैम भूल गई है। कंपास है, वो मैंने लिखा नहीं है बट कंपास भी ज़रूरी है, ठीक है।
टाइम टू टाइम उसकी सफाई भी, हर संडे बैठकर अपना पेंसिल बॉक्स जो है बिल्कुल अच्छे से क्लीन करना है, वॉश करना है और दोबारा से उसको अरेंज करना है। सुबह उठकर स्कूल जाने से पहले उसको चेक करना है कि उसमें सारी चीज़ें हैं या नहीं है। ऐसा नहीं है कि बैग उठाया और चल दिए, पता चले आधी बुक भी नहीं है, नोटबुक भी नहीं है और स्कूल में जाकर फिर डांट खा रहे हो कि क्यों नहीं लेकर आए अपनी चीज़ें, ठीक है। एक एक्स्ट्रा रिफिल, हाँ कलर्स आप अलग से अपने बैग में रख सकते हो, बिल्कुल रिफिल रख सकते हो। वैसे दो पेन एक दिन के लिए काफ़ी है, अगर दो ब्लू पेन ले जाते हो तो मेरे ख्याल से एक दिन के लिए इनफ है। वैसे एक्स्ट्रा रिफिल रखना चाहते हो तो रख सकते हो, लेकिन ऐसे ना हो जैसे बच्चे बैठ के रिफिल में ऐसे करते हो और इंक सामने वाले पर डालते रहते हैं, वो वाले काम नहीं करने हैं। हाँ प्रोटेक्टर बिल्कुल, कलर्स, कलर्स का अलग से अपना बॉक्स जो है बैग में रख सकते हो, ज्योमेट्री बॉक्स में लगाना चाहो तो ज्योमेट्री बॉक्स में लगा सकते हो, ठीक है। वाइटनर में ड्रग्स होता है, हाँ वाइटनर अच्छा नहीं होता, बस ये मान के चलो, ठीक है। एक्स्ट्रा रिफिल, और कोई चीज़? हाँ स्पैमिंग मत करो भाई। हेलो सूरज शर्मा, होमवर्क, हाँ daily homework, very good, by chance, ठीक है। चलो बताओ बताओ और बताओ ना, क्या होता है पेंसिल इसमें आपके बॉक्स में? हाँ अच्छा, अब एक बात सुनो, कल जो हमारी क्लास होगी, कल वाली क्लास में हम करेंगे कंपेयरिंग क्वांटिटी। कंपेयरिंग क्वांटिटी बहुत सारे बच्चों को बहुत मुश्किल लगता है भाई। कंपेयरिंग क्वांटिटीज का हम करेंगे अपनी मैराथन। अब तक आपने सुना था कि जो बड़ी क्लासेस नाइन टेंथ एट्थ या इलेवन ट्वेल्थ, इनके बच्चों की मैराथन क्लासेस हो रही है, जम के ये लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं, और आपको लगता होगा कि काश कोई हमें भी मेहनत कराए, प्रैक्टिस कराए क्वेश्चंस की, तो हम अपना जो कंपेयरिंग क्वांटिटीज़ है उसके कॉन्सेप्ट भी समझते जाएंगे और उससे रिलेटेड अपनी प्रैक्टिस करते जाएंगे, ढेर सारे क्वेश्चंस की नॉन स्टॉप, ठीक है। तो अपने पेन पेंसिल, अपनी नोटबुक स्पेशल वाली लेकर बैठना, ताकि आपको बीच में उठना ना पड़े उस मैराथन के, ठीक है। हाँ उसमें परसेंटेज भी आता है, उसमें प्रॉफिट लॉस भी आता है, उसमें इंटरेस्ट भी आता है, ठीक है, सिंपल इंटरेस्ट भी आता है उसमें। तो ये सारी चीज़ें कल की क्लास में, ठीक है, कल आपकी क्लास होगी फोर थर्टी पर या फोर, उसका मैं पोल करवा लूँगी जो आप जितने बजे आप बच्चों को चाहिएगी, ठीक है। ज़रूर आना है सभी को। फैक्टराइजेशन भी करवाएंगे भाई, फैक्टराइजेशन, लेकिन उससे पहले कंपेयरिंग क्वांटिटीज करते हैं एक बार, ठीक है। ओके डन है। तो अब मुझे कल की क्लास में बताना कि किस किस ने अपना ये जो है ऑर्गेनाइज कर लिया है और ऑर्गेनाइज करने से क्या फ़ायदा हुआ है, ठीक है, बताना ज़रूर, फ़ायदा ज़रूर बताना।
<laughs> हाँ, कोई नहीं कराता ना, मैम किस लिए, मैम ही तो है कराने के लिए, ठीक है। अब हम फाइव थर्टी पर मिलेंगे, फाइव थर्टी पर मिलेंगे your class YouTube channel पर, जहां पर है आपका जीके क्विज, ठीक है। क्या है आपका? जीके क्विज है, और जीके क्विज फाइव थर्टी पर your class जो आपका यूट्यूब चैनल है क्लास एट्थ के लिए, उस पर है। तो मुझे देखना है कि आप बच्चों की जीके कैसी है, तो फाइव थर्टी शार्प जो है अपनी क्लास ज्वाइन कर लेना, ठीक है, ताकि पता चल सके आपको भी कि आप बच्चे जीके में कितने एक्सपर्ट और मुझे भी पता चल सके भाई आप बच्चों को जीके कितनी आती है, क्योंकि जीके भी जो है ना पढ़ाई का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, जहां तहां जीके के क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं, है ना। ओके, तो चलो मिलेंगे फाइव थर्टी ऑन।